हम लोग ग्रेजुएशन पढ़ते थे तो हम लोग कानपुर जाते थे, नाम नहीं बताएंगे, टीचर में ऑन रिकॉर्ड नाम हो जाएगा। हम लोग पढ़े खूब कस के, ठीक है। और जब हमने पढ़ाना शुरू किया ग्रेजुएशन, जो हमने उनकी नोट्स बना देखना शुरू किया, देखा बहुत गलती थी, हम कह रहे हैं कहाँ पढ़ा दिए, तो उसमें पकड़ में नहीं आता है। अभी तो लड़के चालाक हो गए, पकड़ लेते हैं। अब हमको रेजिस्टेंस, अभी हमने जैसे कहा कि हमारे पास जो रजिस्टर अवेलेबल है फाइव ओम का है और हमको फिफ्टी ओम चाहिए, तो फिफ्टी ओम का रजिस्टर बनाने के लिए लंबा सा वायर लो, मोट पतला वायर लो, इतना लंबा वायर वहाँ आ ही नहीं पा रहा है। टीवी इतनी बड़ी, इतनी बड़ी भी आती होगी, नहीं आती होगी, छोटी टीवी भी आती होगी ना। एक, एक अभी कोई कंपनी वाले सिम बांटे थे एक बार, तो एक टीवी दे रहे थे छोटी सी। जियो वाले तो सब कुछ बांट दिए, वो तो सब उसमें नोटबंदी थी, वो सब कुछ बांट दिए, बोले सब ले जाओ, इसके बाद देखा जाएगा, अभी ले जाओ तुम यहाँ से, अभी फ्री ले जाओ, लाइफ, लाइफ वाला mobile free, life time free. वो ससुरा चला ही नहीं तो लाइफ टाइम का फ्री होगा, हैं? नहीं, लाइफ टाइम में आपने फ़ोन दे दिया जो उसकी लाइफ है नहीं तो लाइफ टाइम का हो गया, और लाइफ भी होगा कि अब रिचार्ज कराओ बेटा, तो जियो की हम बात नहीं कर रहे हैं। तो हमको तो फाइव ओम का रेजिस्टेंस अवेलेबल है, हमको चाहिए फिफ्टी ओम का। तो फिफ्टी ओम रेजिस्टेंस के लिए या तो हम लंबा सा तार लें, क्योंकि रेजिस्टेंस बढ़ाने के लिए क्या चाहिए आपको, लेंथ ज़्यादा होनी चाहिए, एरिया कम होनी चाहिए। तो हमने क्या किया, बहुत सारे रेजिस्टेंस को जोड़ दिया, सीरीज या पैरेलल में वो देखना पड़ेगा ना। तो अगर हमारे पास मान लिया फाइव ओम का रेजिस्टेंस अवेलेबल है और हमको वन ओम का चाहिए, तो हम और अवेलेबल फाइव ओम का है, तो हम इसको इस तरीके से जोड़ें कि रेजिस्टेंस कम हो जाए। तो रेजिस्टेंस को अपने हिसाब से हम जोड़ भी सकते हैं। तो लिखिए combination of resistances, combination of resistances, combination of resistances. पहला कॉम्बिनेशन है in series, series combination. Series में क्या होता है कि हर रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस है का जो दूसरा एंड होता है दूसरे रेजिस्टेंस के पहले एंड से जोड़ देते हैं, ठीक है। तो हमने, हमने तीन रेजिस्टेंस लिए, आर वन, are to और आर थ्री, और इनको हमने सीरीज में जोड़ दिया, और हमने यहाँ से एक बैटरी लगा दी, एक पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप कर दिया, पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप कर दिया। तो जब करंट फ्लो होगी तो क्या करंट रास्ता चेंज कर रही है अपना? करंट तो सेम है, तो यानी सीरीज कॉम्बिनेशन में करंट सेम रहती है, यानी I will remain same, ठीक है। अब जरा देखो पोटेंशियल का मतलब क्या होता है, what is potential? Potential होता क्या है? अच्छा, किसी से पूछो कुछ मत, जैसे क्लास में आप बोलो have you got it, तो पूरा क्लास बोलेगा यस सर, और किसी एक को खड़ा कर लो, पकड़ लो, you shut up, what you have got, क्या पढ़ा रहे हैं? <laughs> फिजिक्स, फिजिक्स पढ़ा रहे हैं, अच्छा हम कहीं बायोलॉजी वाले हैं। <laughs> उसको ये नहीं मालूम फिजिक्स पढ़ा रहे हैं मैथ पढ़ा रहे हैं, ठीक है, समझ में आ गया उसको। अभी ऑनलाइन टीचिंग में जिसको भी मैटर आप भेजते हो वो व्हाट्सएप को नालायक क्लिक नहीं करेगा, पहले मैसेज भेजेगा गुरुजी समझ में आ गया। तो हम फ़ोन किए ये बताओ नालायक कहेंगे अभी तो तुमने क्लिक ही नहीं किया, तुम समझ में कहाँ से आ गया। पहले उसको क्लिक करोगे, अगर पाँच दस पेज है तो देखोगे उसको तो समझ में आएगा ना, लेकिन कुछ बच्चों को पहले समझ में आ जाता है। तो गंदा डायग्राम बनाते हैं, जब उसमें हम कैमरे में देखते हैं तो लगता है कि अपने दुई घंटा मारे, लेकिन क्या बताएं। अब देखो ध्यान से, पोटेंशियल का मतलब होता है वर्क पर यूनिट चार्ज, यानी एनर्जी है एक तरीके से। किसी भी यूनिट चार्ज को फ्लो कराने में एक जगह से दूसरी जगह में जो वर्क करना पड़ता है। अब ये एनर्जी जा रही है, पहले कौन मिला? आर वन, तो पहले तो पूरा लड्डू खुद ही खा लेगा जितना मिल जाए, तो इसने थोड़ी एनर्जी ले ली, बची हुई आगे बढ़ी इसने ले ली, फिर इनको मिली, ठीक है। तो यानी कि हर जगह एनर्जी सेम कंज्यूम होगी क्या? अलग अलग होगी? प्रैक्टिकली जो हम देख रहे हैं ना वो अलग अलग होगी ना। तो यानी यहाँ पोटेंशियल कितना हो जाएगा? We one change हो जाएगा ना पोटेंशियल। यहाँ पोटेंशियल कितना हो जाएगा? We to, और यहाँ कितना हो जाएगा? We three. हम ऐसा पढ़ते हैं V one V two V three हो जाएगा, क्यों हो जाएगा भाई? तो प्रैक्टिकली हम जानते हैं एनर्जी है, एनर्जी जा रही है, रास्ते में रेजिस्टेंस मिल गया, तो जब पहले डलवा आ गया सामने बढ़िया लड्डू का, तो पहले खुद ले लोगे ना, ला हमको ला पहले, आगे जाना, आगे कोई नहीं है, पता लगा दो बैठे हैं आगे। और नेट पोटेंशियल कितना इसका है? वी। अब साफ साफ दिख रहा है, we one निकालें, we to निकालें और we three निकालें, और तीनों को उठा के ऐड कर दें, तो V one is equal to क्या होगा? I R one. V two is equal to क्या होगा? I R two. V three is equal to क्या होगा? I R three. एक मिनट, और जब नेट पोटेंशियल आप निकालेंगे V is equal to, तो V one plus V two plus, भाई एनर्जी है ना, तो एनर्जी यो सम हो जाएगा। तो V is equal to, यहाँ से आई कॉमन ले लें तो आएगा R one plus R two plus R three, I को इधर ले आओ तो V upon I is equal to R one plus R two plus R three. V upon I क्या है? Net potential upon net current, तो नेट रेजिस्टेंस, तो ये इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो जाएगा, तुल्य प्रतिरोध। एक तो Hindi वर्ड कम से कम बोलें, नहीं तो ये नमन साहब बोलेंगे कि Hindi बोलते ही नहीं, अंग्रेजी बोलते जाते हैं। ये लीजिए सर। अब इन पैरेलल दूसरा जो कॉम्बिनेशन है वो पैरेलल का है। पैरेलल में क्या करते हैं कि जितने भी रेजिस्टेंस होते हैं उनका एक एंड एक पॉइंट से जोड़ देते हैं, दूसरा एंड दूसरे पॉइंट जोड़ देते हैं। तो देखिए ये हमने एक रेजिस्टेंस ऐसे जोड़ा इस पॉइंट से, दूसरा रेजिस्टेंस ऐसे जोड़ा और तीसरा रेजिस्टेंस ऐसे जोड़ा, और इनको हमने क्या डायग्राम है, ठीक है, जैसा है वैसा है। तो अगर कोई वीडियो क्लिक करे डायग्राम में देख के आगे नहीं देखेगा कि जब डायग्राम इतना गंदा है तो साला आदमी कितना गंदा होगा। <laughs> क्या किया जाए। आर वन, आर टू और आर थ्री। ये जब हम लोग पढ़ते थे उसमें ऐसे पढ़ते थे, याद क्यों, ए नाम का लड़का था, एम सेक्शन में पढ़ता था, उसका रोल नंबर था चार हज़ार चार सौ चवालीस। ऐसे चूहा बनाते थे, नहीं ऐसे बनाना आता था। एम नाम का लड़का था, ए सेक्शन में पढ़ता था, उसका रोल नंबर था चार हज़ार चार सौ चवालीस। तो वही समझ लो छोटा चूहा बन गया। तो यहाँ से हमने बैटरी जोड़ दी, एक सेल जोड़ दिया, इसका पोटेंशियल डिफरेंस भी है। ज़रा ध्यान से समझिएगा, जब इसने करंट सप्लाई की करी होगी और जब करंट यहाँ आई होगी तो सिंपल सी बात, इसके तीन पार्ट दिख रहे हैं आपको, तो करंट तीनों पार्ट में अलग-अलग रेजिस्टेंस के हिसाब से ब्रेक हो जाएगी, I one, I to और I three, और यहाँ तीनों मिल करके फिर एक साथ चलेंगी, ठीक है। अच्छा, चूंकि पोटेंशियल दो पॉइंट के बीच का होता है और जित करंट होता है number of electron per unit charge होता है ना, होता है ना, तो क्या इलेक्ट्रॉन कम हो जाएंगे? कम हो जाएंगे तब भले वो, वो स्ट्रेचर पे आवे, राम नाम सत्य है तो चले तो ये करिए, अगर कम भी हो जाएगा भाई, करंट क्या होती है, चार्ज अपान टाइम होता है ना, टाइम तो उतने लग रहा है, चार्ज क्यू बराबर एन ही होता है, इसमें कौन सी चीज़ कम होने वाली है? हमने क्या कम कौन सी चीज़ हो रही है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कम हो रहे हैं, चार्ज कम हो रहा है, घड़ी धीरे हो गई है, तो जब क्यू अपान टी कांस्टेंट है तो करंट कम डिले हो सकती है। वो रेजिस्टेंस करंट को खा नहीं लेता है, वो डिले कर देता है। वो क्या कर देता है, डिले कर देता है। जैसे कोई रिश्तेदार आता है, कुछ तो होता है वो, अरे अब बुआ आज ना जाओ, बुआ बुआ आज, अरे बुआ मेरी बुआ मेरी बुआ, तो हम क्या करते हैं, डिले कर रहे हैं। वो ऊपर फूफा हुआ तो वो आ रहे हैं घर में, रेजिस्टेंस वहाँ क्रिएट हो रहा, हमने तुमने कहा था शाम को चली आना, क्या करें भतीजी आने नहीं दिए, तो बुआ तो जाएंगी जाएंगी, यहाँ से बुआ आ गई है तो जाएंगी वहाँ बुआ, वो अलग की बात, थोड़ा डिले हो जाएगा। तो करंट कहाँ से कम हो रही है, कौन से फार्मूले से कम कर रहे हो तुम? आइंस्टीन हो गए हो का? आइंस्टीन <laughs> बताते भूल जाते थे सब कुछ, मालूम, आइंस्टीन भूल जाते थे सब कुछ। वो किसी से जब ऑफिस से निकलते थे, जो भी उनका लेबोरेटरी थी, तो गाड़ी वाले पूछते थे हमको जानते हो? हाँ आइंस्टीन, पक्का घर जानते हो मेरा? हाँ वहीं चलना है, चलो। खुद ही नहीं जानते थे। बस ट्रेन में बैठे तो टिकट, उसने कहा कोई टिकट लिया तो था, ढूंढे, बोले हाँ आप आइंस्टीन हम जानते हैं, कोई दिक्कत नहीं टिकट की। थोड़ी देर बाद देखा टी टीम जुटे हैं टिकट ढूंढने में, बोले काहे को टिकट ढूंढ रहे हो? बोले टिकट आपको दिखाने के लिए तो नहीं ढूंढ रहे, हम तो ढूंढ रहे हैं कहाँ जाना है हमको।
ये तो देखना पड़ेगा, अब हम पता नहीं कहीं और चले जाएं तो। तो ऐसा दिमाग लगाने से क्या मतलब है। एक वो गए हैं, वो कौन सा नाम तो कुछ जो फिजिकली गड़बड़ थे, क्या हो गया था वो, तो बहुत बुरी बुरी चीज़ें बता गए हैं। अपना अपना जो है रास्ता खोज लो, सब कुछ बर्बाद होने वाला है, मर जाओगे जाले। अब कहाँ खोजने रास्ता? अब वो ये तो है नहीं कि छत पे बैठ करके यार और जो हमका ऐसे मंगल पे चढ़ जाएंगे। रास्ता खोजने कोई रास्ता हो ना। अब ये एक स्टूडेंट थे, उसे छत पे बिजली गिर गई, बिजली गिरी एक बार बहुत पहले, बेनहार की स्टूडेंट थी। अब वो मारे और दिया ये अम्मा अम्मा कहाँ मर जाओगे, अगर पैर तो जब नीचे ही आएंगे तो भाई जब आएगा बाढ़ तो आएगा, देखा जाएगा, तब तो क्या किया जाएगा। जब एटम बम फटेगा तो फटेगा, सबकी फटेगी, हमारी फटेगी, वो दिक्कत है। <laughs> एटम बम फटेगा तो सबकी दिक्कत हो जाएगी। अब स्टीफन हाकिंग तुम तो बता के चले गए कि बहुत खतरा है, सब कुछ बर्बाद होने वाला, जल्दी अपना जगह छोड़ दो, हम कहाँ मर जाएं जा करके, देखा जाएगा। जब ऐसे बाढ़ बाढ़ आएगी तो भैंसी वैंसी पकड़ करके तो वही सींग मार देगी। क्या बताएं, सब सब ठीक है, चुपचाप ना जियो। वो एक नैसोदमस थे, वो भविष्यवाणी करती है कोई वो मैडम का आगा पागा कौन सी है वो, और नहीं नहीं भविष्यवाणी सब करते हैं, सब कुछ खत्म होने वाला है। खत्म हो जब तक रहो तब तक खाओ, नहीं तो अपने घर का जाओ, कोई दिक्कत नहीं। सुनिए ध्यान से, तो मैं I one निकाल लूँ, आई टू निकालूँ, I three निकाल लूँ और तीनों को ऐड कर दूँ तो आपको आई मिल जाएगा ना। तो आई बराबर क्या होता है, we upon are होता है ना। तो I one is equal to क्या हो जाएगा, V upon R one, V तो सेम रहेगा ना, पोटेंशियल तो सेम रहेगा। और I two is equal to क्या हो जाएगा, we upon, और I three is equal to क्या हो जाएगा, we upon are three. तो जब नेट करंट की आप बात करेंगे तो आएगा I one plus I two plus I three, V upon R one plus V upon R two plus V upon R three. V से डिवाइड कर दो तो I upon V is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. ये रेजिस्टेंस का उल्टा लिखा हुआ है आई अपान वी, तो इसको वन अपान आर लिख सकते हैं। तो one upon R one plus one upon R two plus, तो ये दो प्रकार के कॉम्बिनेशन है, इसमें मिक्स भी हो सकता है। आप जब जेई वगैरह जाएंगे तो ये कुछ नहीं आएंगे वहाँ पर, वहाँ एक से एक स्केलेटन टाइप के, भूतहे टाइप के हैं, हाँ, या वो करते हुए आएंगे, समझ नहीं आया ये किस इलाके से आए हैं, कौन से भूत हैं, डायनासोर जैसे। तो वो कभी किसी दिन समय होगा तो उसके बारे में डिस्कस एक दिन कर लेंगे कि कितने टाइप के वहाँ पर रेजिस्टेंस कॉम्बिनेशन का तरीका क्या होता है। ये इतना तो ठीक है, नींद आ रही क्या? सब्जेक्ट ही ऐसा है, इसमें नींद ही आती है। और इसमें वो कोई पिक्चर तो है नहीं कि अभी वो आइटम डांस होगा, अब इसमें तो <laughs> यही सब है, रेजिस्टेंस, कंडक्टेंस, रेसिप्रोकल, ठीक है, हो जाएगा, कर लेंगे, ठीक है। अब next, next class, thank you.